हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे ब्रेड का हल्वा जिसके लिए हमें चाहिए वाइट ग्रेड, किश्मिश, बादाम, काजू, चिनी और दूर अब हम इसके ब्रेड के कॉर्णर्स को कट करेंगे आप इसको किसी भी चीज, नाइफ से कट कर सकते हैं और कटर की भी हेल्प ले सकते हैं यह देखिए इस तरह कट कर लेंगे हम इसको और इसके बाद में हम इसको मिक्शर ग्राइंडर में इसको बिल्कुल बारिक पीस लेंगे यह देखिए हमने पहले ही पीस के रख रखा है प्रेट का बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए हम गैस ओन करेंगे और इसके उपर खढ़ाई रखेंगे इसके अंदर हम घे डालेंगे आप गियू सपोर्टिंग डालिए जितनी आपकी प्रेट का यह चुपा है यह देखिए हमने घेट में डालिए आप कोई भी कडाई यूज कर सकते हो मैंने यहां नॉन स्टिक कडाई का यूज किया है इसके बाद में हम इसमें धीरे धीरे ब्रेड का चूरा है डालेंगे यह देखिए पिर इसको आप दीरे दीरे ऐसे मिलाएंगे अब हम इसको हिलाते रहेंगे जब तक यह ब्राउन नहीं हो जाती है ब्रेड का हलुआ खाने में बहुत ही टेस्टी होता है इस सब लोगों को बहुत पसंदाता है जब तक यह गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता हम इसको हिलाते रहेंगे यह देखिए यह देखिए यह ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है ब्राउन होने के बाद में हम इसके अंदर दूद डालेंगे दूद से इसका जो कलर है वह भी बहुत अच्छा आएगा यह टेस्ट में भी बहुत अच्छा बनेगा देखिए यह ब्राउन बनेग वाला है बस दो मिनेट और इसको दिलाते रहेंगे अगर आप इसमें पहले ड्राइफूर डालना चाते हैं तो डाल सकते हैं अगर बाद में डालोगे तब भी ब्राउन हो चुका है अब हम इसमें पहले ड्राइफूर डालेंगे यह मैंने पाजू डाल लिए हैं इसके बाद में आप थोड़ी सी किश्मिश डालेंगे यह अगर इसकी मैंने यहाँ वन एड़ हाफ की लास दूद लिया था आप अपने इसके अपोर्डिंग डालेजिए जितना चाहिए और फिर इसको हम देरे देरे हिलाएंगे आप अपने अपोर्डिंग डूद डालिए अगर आप थोड़ा और डालना चाहते तो इसके अंदर डाल सकते यह देखिए और कच्चा दूद अगर यूज करे तो वह बहुत ही अच्छा रहता है अगर आप इसमें मलाई डालते हैं तो वह भी आप यूज कर सकते हैं कि देखिए हम इसको देरे देरे हिलाते रहें यह देखिए अब यह बल्गा पक चुका है इसके अंदर अब हम शूगर डालें शूगर आप अपने कोडिंग डाल सकते हों लेकिन अगर यह हल्वा पूरा शूगर से कवर हो जाएगा इस वह विल्कुल मेशा हो चुकर कि देखिए हमने चीने डाल दीए अब हम इसको तिलाएंगे हम इसको तक तक तिलाएंगे जब तक इस चीनी बिल्कुल मिक्स नहीं हो जाएगे अब देखिए इसका टेक्श्यर कितना अच्छा है इसका कलर भी कितना सुनकर हो गया यह यह देखिए इसको वह ऐसे हिलाते रहे अब हम इसको जब तक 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 इलाएंगे पूरी तरह पकने पर यह देखिए हलवे ने भी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है यह बीचे बिल्कुल भी नहीं ची पक रहा है जितमींस यह रेडी हो गया अब हम इसको थोड़ा सा और पकाएंगे यह देखिए अब इसने बिल्कुल भी पोड़ी है अब यह पक के पिल्कुल रेडी है अब हम इसको सब करेंगे यह देखिए अब यह बिल्कुल पक गया है अब हम गैस को बंद करेंगे और हम अब इसको नीचे उताएंगे यह हलवा आप जरूर प्राय कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताईएगा कि आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए थैंक यू पासिए आपको बंद कीजिए यू